सारे किसान भाइयों ने राम राम। किसान भाइयों, khet kisan चैनल में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे देसी गेहूं की बिजाई के बारे में और उम्मीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आएगा। तो किसान भाइयों, जो साथी नए आए हैं अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम कोई वीडियो पोस्ट करते हैं आप तक उसका नोटिस आ सके। किसान भाइयों, कुछ किसान भाई पूछते हैं कि जो खाने के लिए कौन सी गेहूं सबसे बेहतर है, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि खाने के लिए कई वैरायटियां आती है, जिनमें बंसी है, 306 है और भी एक आध पूसा की वैरायटी आती है, लेकिन इनमें 306 गेहूं जो है वह सबसे बेहतर मानी गई है। इसके दो तीन कारण है। एक तो इसका जो है प्रोडक्शन कम है, यानी कि जितनी प्रोडक्शन कम मात्रा में होगी उतना ही उसके अंदर गुण और प्राकृतिक चीज़ें ज़्यादा पाई जाएंगी। ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में 306 गेहूं का बीज है, आज इसकी बिजाई करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं कि इसके बारे में खाद और पानी कितना चाहिए। यह एक वैरायटी ऐसी है किसान भाइयों कि इसके अंदर आप यूरिया खाद ना ही डालें तो बेहतर है। यूरिया और डीएपी डालने की बात ऐसी है कि अगर आप नहीं डालें तो बेहतर है, क्योंकि इसकी हाइट जो है लगभग इतनी जाती है 5 फुट के आसपास, जिससे अगर आप यूरिया डालोगे तो इसके गिरने का खतरा ज़्यादा रहता है। अगर फिर भी आप डालना ही चाहते हैं तो इसके अंदर आप प्रति हेक्टेयर, हेक्टेयर में एक बैग डाल सकते हैं, वो भी धीरे धीरे करके। इसके अतिरिक्त आप प्रति हेक्टेयर केवल एक डीएपी का बैग ही इसके अंदर डालें। और बेहतर ये है कि आप खाने के लिए देसी गेहूं बो रहे हैं तो आप इसके अंदर गोबर की खाद डालें। गोबर की खाद ऐसे है कि अगर गली सड़ी गोबर की खाद है तो आप 2 से 4 ट्राली प्रति हेक्टेयर प्रति एकड़ डाल करके, यानी कि एक हेक्टेयर में 10 ट्राली डाल करके आप उसकी इसके अंदर बिछा दें। इसके लिए सबसे बेहतर ये है कि जैसे आपकी ज़मीन बत्तर आ जाए और आप उसकी जुताई करना चाहते हैं, उसी समय ला करके आप इसके अंदर गोबर की खाद डाल करके इसको आप छिद्दा कर दें, बिछा दें। उसके बाद क्या होगा कि गोबर के जो कीटाणु हैं वो मिट्टी के अंदर मिल जाएंगे और वो जो है ज़्यादा आपकी फ़ायदेमंद रहेगी। वो जीवाणु फिर ज़मीन के अंदर जीवाणुओं का प्रोडक्शन करेंगे और वो बेहतर होगी। तो ये तो था इसके लिए बिजाई के लिए तैयारी का की बात है। उसके बाद बीज की मात्रा, इसका बीज किसान भाइयों प्रति हेक्टेयर 60 से 70 केजी डालना होता है। और डालने के बाद जो है आप इसकी बिजाई करें तो लगभग आप इसकी 2.5 इंच की गहराई पर बिजाई करें। और, और फसलों के मुकाबले यानी कि गेहूं की इस वैरायटी को थोड़ा सा पछेता बोएं ताकि ये बढ़वार कम ले और गिरे नहीं। आप मेरे सामने देख सकते हैं कि आधा एकड़ ये वाला है और आधा एकड़ परले वाला है जो तैयार कर रखा है। हम इन दोनों आधे आधे एकड़ यानी कि एक एकड़ में खाने के लिए इसकी बिजाई करेंगे। अब बात आती है कि इसकी निराई गुडाई की। अगर आप इसके अंदर स्प्रे वगैरह नहीं करना चाहते तो निराई गुडाई के लिए सबसे बेहतर ये है कि आप इसको बत्तर जब ज़्यादा आ जाए, यानी कि औरों से ज़्यादा कठोर हो जाए थोड़ी सी ज़मीन और ज़मीनों के मुकाबले, तब इसकी अकाई करें ताकि इसके अंदर जो भी खरपतवार है उग जाए। और उसके बाद जो है इसके अंदर खरपतवार नाम मात्र की रहे तो आप उसकी हाथ से भी निराई गुडाई कर सकते हैं। इस प्रकार ये बिजाई की बात थी। अब बात आती है इसकी प्रोडक्शन की। इसकी प्रोडक्शन 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है, यानी कि औरों के मुकाबले कम होती है। तो किसान भाई अगर ज़्यादा ना बोना चाहे तो अपने खाने के लिए बो सकते हैं, और अगर बेचना चाहते हैं तो अपने आसपास के क्षेत्र में किसी भी पैसे वाली पार्टी से या जो भी खरीदना चाहे तो उससे बात करके बोएँ कि हम इस प्रकार से गेहूं बो रहे हैं, आप इसको खरीद लेंगे तो मैं बो लेता हूँ। तो इसके बाद उनको कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि आजकल जो है खाने पर लोगों का विशेष ध्यान है और अच्छी फसल किस का अनाज जो है खाना हर कोई पसंद करता है। जब उनको विश्वास होगा कि आपने उनको 306 उनके लिए बोई है, उनको 306 दोगे तो वो आपकी गेहूं खरीद लेंगे। और बिकने की बात जो आती है कि इसकी रेट की, हम तो जब बोते हैं तो अपना आधा एकड़ का घर का खर्च होता है, आधा एकड़ या एक एकड़ या दो एकड़ जो भी एक्स्ट्रा बोते हैं वह बिजाई जो है हम लोगों के लिए करते हैं। तो उसमें हम पहले लोगों से भाव तय कर लेते हैं कि जो गेहूं का समर्थन मूल्य रहेगा, जैसे इस बार उन्नीस सौ पैंतीस रुपये है तो इसके डबल रेट में हम आपको गेहूं देंगे और इसकी प्रोडक्शन कम होने के कारण जो है इसका रेट डबल रखा गया है। इसमें आपको भी फ़ायदा है कि आपको खाद वगैरह खेत में कम डालना पड़ेगा तो आपकी ज़मीन उपजाऊ बनी रहेगी और ख़रीदने वाले को भी फ़ायदा है कि उसको खाने के लिए अच्छी चीज़ मिलेगी। तो इस प्रकार ये छोटा सा वीडियो था। किसान भाइयों, आपको कैसा लगा? अपने दूसरा चैनल हमने शुरू किया है मंडी भाव के लिए, आप उसको भी सब्सक्राइब कर लें फार्मर सत्या के नाम से, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अपने वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद। जय हिंद, राम राम, जय जवान, जय किसान।